नमस्कार, नक्षत्र दुनिया चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के video में हम बात करेंगे त्रिक भावों में शुक्र ग्रह के फलों के विषय में। शुक्र ग्रह के कुंडली के छठवें, आठवें और बारहवें भाव में फलों पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा आज के video में करने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, video ज्ञानवर्धक लगे तो लाइक भी करें। आइए शुरू करते हैं। मित्रों, आइए सबसे पहले हम विचार करते हैं कि शुक्र ग्रह यदि कुंडली के छठे भाव के अंदर बैठ जाए तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। देखिए, कुंडली के छठे भाव में यदि शुक्र ग्रह बैठते हैं तो आपको सबसे पहले ये देखना होगा कि वह किस राशि में बैठे हुए हैं। यदि ये स्वराशि के होकर, जैसे कि वृषभ राशि या फिर तुला राशि के होकर यदि छठे भाव के अंदर ये बैठे हुए हैं, या फिर मित्र राशि जैसे कि मिथुन राशि या फिर मकर राशि या कुंभ राशि के होकर यदि इस भाव में बैठे हुए हैं तो सामान्यतः ये अच्छा रिजल्ट देंगे। इसके अलावा यदि ये मान लीजिए कि आ, मीन राशि में यानी अपनी उच्च राशि में बैठे हुए हैं तो वहाँ भी ये अच्छा रिजल्ट देंगे। शुक्र ग्रह यदि छठे भाव में अपनी नीच राशि जैसे कि कन्या राशि या फिर शत्रु राशि में बैठे हुए हैं किसी भी शत्रु राशि के अंदर, तो वहाँ पर भी इनके परिणामों से हम ज़्यादा अच्छे फलों की उम्मीद फिर नहीं कर सकते। किस प्रकार के फल मिल सकते हैं, आइए विचार करते हैं। देखिए, शुक्र यदि छठे भाव के अंदर बैठते हैं, लेकिन सबसे पहले हम विचार करेंगे अच्छे फलों की। यदि ये स्वक्षेत्रीय, मित्र क्षेत्रीय उच्च राशि के होकर बैठे हुए हों तो जातक प्रबल शत्रुहंता होगा। शत्रुओं पर जातक को ये विजय दिलवाने का कार्य करते हैं। मुकदमों, कानूनी मामलों में भी जातक सफलता प्राप्त करता है। प्रतियोगिता परीक्षाओं इत्यादि में भी जातक सफलता प्राप्त कर सकता है यदि अन्य ग्रहों का सपोर्ट मिल जाए तब। शुक्र यदि कुंडली के छठे भाव के अंदर बैठते हैं, स्वग्रही या फिर उच्च राशि के होकर या कारक ग्रह बनकर, तो ऐसी परिस्थिति में जातक विदेश से भी धन का आगमन कर पाता है। शुक्र से संबंधित कार्यों में जातक को ये सफलता प्रदान करते हैं। किसी भी प्रकार के मुकदमे, कानूनी कार्रवाई में जातक को ये सफलता प्रदान करने वाले बनते हैं यदि ये बलवान होकर कुंडली के कारक ग्रह बनकर स्वक्षेत्रीय, मित्र क्षेत्रीय होकर बैठे हुए हों और सब ग्रहों के प्रभाव में हों, तो हम इनसे अच्छे फलों की उम्मीद कर सकते हैं। अभिनय के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में, नौकरी इत्यादि में जातक को ये सफलता प्रदान करने वाले ग्रह बनते हैं। यानी कहने का तात्पर्य है कि शुक्र यहाँ पर स्वग्रही या मित्र क्षेत्रीय उच्च राशि के होकर यदि बैठते हैं, हालांकि नक्षत्र भी आप देख लीजिए, शुक्र के ग्रह के नक्षत्र में बैठे हुए हैं, यदि शुभ ग्रहों के नक्षत्र में हो तो अच्छे परिणाम सामान्यतः देखे जा सकते हैं। हालांकि जातक के खर्च बने रहेंगे क्योंकि शुक्र की सातवीं दृष्टि कुंडली के बारहवें भाव पर होगी, तो खर्च बने रहेंगे, लेकिन हाँ, जातक के पास जीवन काल के दौरान धन संपत्ति पर्याप्त मात्रा में रहती है। किसी पापक ग्रह के प्रभाव में शुक्र ग्रह यहाँ पर नहीं होना चाहिए। अब मान लीजिए कि कुंडली के छठे भाव में शुक्र ग्रह बैठे तो हुए हैं, लेकिन अपनी नीच राशि के होकर बैठ जाएं या शत्रु राशि के होकर बैठ जाएं, राहु इत्यादि से पीड़ित हो जाएं, ठीक है, तो ऐसी परिस्थिति में हम फिर सामान्यतः इनसे अच्छे फलों की उम्मीद नहीं कर सकते, क्योंकि छठे भाव से हम विचार करते हैं रोगों का, तो शुक्र से संबंधित रोग जातक को घेर सकते हैं। छठे भाव से हम विचार करते हैं बदनामी का भी, तो जातक अपने कार्यों के कारण यानी अपने किसी भी ऐसे कार्य के कारण उसे अपमान का सामना या बदनामी का सामना भी करना पड़ सकता है, तो अतः जातक को यहाँ पर सावधानी बरतनी चाहिए।
इसके अलावा किसी कानूनी मामले में जातक यदि फंसता है और पापक ग्रहों के प्रभाव में शुक्र ग्रह हो या राहु का संबंध कुंडली के बारहवें भाव से बन रहा हो तो ऐसी परिस्थिति में भी जातक को बदनामी का मुंह देखना पड़ सकता है। तो अतः सावधानी बरतनी चाहिए। देखिए, ग्रह दशा ये संकेत करती है कि ऐसा हो सकता है। यदि आप सावधानी बरतेंगे तो उन परिस्थितियों से बच सकते हैं। शुक्र यदि यहाँ पर नीच राशि या शत्रु राशि के होकर बैठ जाएं तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य चिंता, स्वास्थ्य समस्याएं भी बनी रह सकती हैं। तो अतः जातक को चाहिए कि संयमी बने, ठीक है, और अपना जीवन जहाँ तक हो सके आध्यात्मिक बनाए। हालांकि शुक्र यहाँ पर बैठकर यदि नीच राशि शत्रु राशि होकर बैठे हुए हैं तो आध्यात्मिक आपको आसानी से बनने नहीं देंगे। हालांकि ऐसा आवश्यक नहीं कि आप ना बने, क्योंकि गुरु ग्रह और अन्य शुभ ग्रहों का प्रभाव आपको देखना होगा कि नवम भाव पर यह शुक्र पर पड़ रहा है अथवा नहीं। तो ऐसी परिस्थिति में निसंदेह आप अपने जीवन को सही पटरी पर ला सकते हैं। कुंडली के छठे भाव की बात करें तो यहाँ से असफलताओं का विचार भी होता है। अब शुक्र यहाँ पर यदि नीच राशि या पीड़ित होकर बैठेंगे तो सीधी सी बात है कि कहीं ना कहीं अपयश का सामना भी जातक को करना पड़ सकता है। दुख शोक भी जातक को जीवन काल के दौरान देखना पड़ सकता है। तो कहने का तात्पर्य है कि भौतिक रूप से तो शुक्र यदि कुंडली के ट्वेल्थ भाव को देखेंगे तो अच्छा माना जाएगा, लेकिन यहाँ पर राशि देखनी होगी कि पीड़ित तो नहीं हो रहे हैं कहीं। यदि पीड़ित हो रहे हैं, नीच राशि के होकर बैठे हुए हैं, तो भौतिक सुख साधनों में कमी, खर्च की अधिकता को ये बताते हैं। व्यसनों में जातक जाए, किसी भी प्रकार का ऐसा कार्य जिससे कि जो कि सामाजिक रूप से स्वीकार ना हो, ठीक है, तो इस स्थिति से बचने का प्रयास करना चाहिए। जातक के पास धन की कमी से वह जूझ सकता है यदि नीच राशि शत्रु राशि होकर ये बैठ जाएं, धन भाव और लाभ भाव के स्वामी ग्रह यदि कुंडली के अंदर कमजोर पड़ जाएं। हालांकि कुंडली के बारहवें भाव से यदि संबंध बनाएंगे या बारहवें भाव में शुक्र बैठेंगे तो फल क्या होंगे, इस पर अभी हम विचार करने वाले हैं। मित्रों, शुक्र ग्रह यदि कुंडली के अष्टम भाव में बैठ जाएं तो देखिए, कुंडली के अष्टम भाव में शुक्र यदि बैठते हैं तो आप ये देखें कि किस राशि में बैठे हुए हैं, या वृषभ राशि या तुला राशि में है तो वह स्वगृही माने जाएंगे, अच्छा फल देंगे। क्या फल होगा इस पर अभी हम विचार करेंगे। शुक्र यदि यहाँ पर मीन राशि यानी उच्च राशि के होकर बैठ जाएं तब भी अच्छा फल देंगे। शुक्र यदि यहाँ पर कन्या राशि के होकर बैठ जाएं तो कन्या राशि में नीच अवस्था के माने जाते हैं, अच्छे फलों की उम्मीद आप नहीं कर सकते। इसके अलावा किसी भी शत्रु राशि के होकर यदि ये बैठ जाएं या राहु से युत हो जाएं या फिर अकारक ग्रह बनकर बैठ जाएं तो हम इनसे अच्छे फलों की उम्मीद नहीं कर सकते। हालांकि ये अकारक बनते हैं या फिर नीच राशि या शत्रु राशि के होकर बैठे हुए हों तो आप ये देखें कि किसी शुभ ग्रह का प्रभाव शुक्र ग्रह पर है अथवा नहीं, या फिर मित्र राशि के ग्रह का प्रभाव शुक्र पर है अथवा नहीं। तो ये सारी बातें विचार करें, इसके पश्चात ही हम तय कर पाएंगे कि इनके फल किस प्रकार के होंगे। लेकिन आइए सबसे पहले हम विचार करते हैं कि शुक्र यदि कुंडली में अच्छा रिजल्ट दे रहे हों अष्टम भाव में बैठकर तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। देखिए, कुंडली के अष्टम भाव की बात करें तो ये आयु का भाव है। शुक्र यदि मित्रग्रही होकर, स्वक्षेत्रीय होकर या उच्च राशि के होकर कारक ग्रह बनकर यदि बैठते हैं तो जातक की आयु को लंबा करने का ये प्रयास करते हैं। जातक लंबा जीवन व्यतीत करने वाला होता है।
आकस्मिकता को बढ़ाते हैं, आकस्मिक धन लाभ करा सकते हैं, क्योंकि शुक्र की सातवीं दृष्टि धन भाव पर जाएगी तो आकस्मिक धन लाभ की संभावना बनती है। पैतृक संपत्ति इत्यादि का लाभ जातक को जीवन काल के दौरान प्राप्त होता है। विदेश यात्राओं का योग भी ये बना सकते हैं। विदेश सेटलमेंट में कहीं ना कहीं जातक को ये सहायता करते हैं। अपनी भौतिक, अपनी सॉरी भौतिक सुख सुविधाएँ वो विदेश में भी विकसित कर सकता है, इस बात की संभावना भी प्रबल बनती है। शुक्र यदि स्वगृही होकर या मित्र क्षेत्रीय होकर या उच्च राशि के होकर यदि बैठते हैं तो ससुराल पक्ष से भी जातक को लाभ प्राप्त होता है। इसके अलावा रिसर्च इत्यादि के क्षेत्र में विशेष रूप से शुक्र ग्रह से संबंधित कार्यों में जातक को सफलता प्रदान ये करते हैं। देखिए, शुक्र ग्रह हालाँकि ये राक्षसी प्रवृत्ति का ग्रह नहीं माना जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए, शुक्र एक गुरु हैं और राक्षसों के गुरु अवश्य हैं, लेकिन हैं गुरु, इस बात को हमें स्वीकार करना चाहिए। तो जातक को ये आध्यात्म की तरफ भी बढ़ाते हैं, लेकिन जातक अपने जीवन काल के दौरान भौतिक सुख सुविधाएँ भी चाहता है। इस प्रकार की कुछ मनोस्थिति को ये विकसित करते हैं। तो रहस्यमयी प्रकृति जातक की हो सकती है, लेकिन मान लीजिए शुक्र लग्नेश होकर यहाँ पर यदि बैठते हैं तो षड्यंत्र इत्यादि का जातक शिकार हो सकता है, यदि ये पीड़ित हो रहे हो तब, सामान्य स्थिति में नहीं। ठीक है, अब मान लीजिए कि शुक्र यदि कुंडली के अष्टम भाव में बैठे हुए हैं, लेकिन अब यहाँ पर ये पीड़ित हो जाएँ, यानी कन्या राशि के होकर बैठ जाएँ या नीच राशि के होकर बैठ जाएँ, यानी कन्या राशि में क्योंकि वो नीच के होते हैं, या पीड़ित हो जाएँ या कमजोर पड़ जाएँ या शत्रु राशि के होकर यदि बैठ जाएँ, तो जातक कड़वा बोलने वाला, ठीक है, अपनी बातों से दूसरों को नाराज करने वाला, इसके अलावा विपरीत में ज़्यादा ही रुचि लेने वाला, ठीक है, इस प्रकार का जातक हो सकता है। और किसी प्रकार के रोग या चिंता से परेशान हो, इस प्रकार की संभावना भी बन जाती है। तो ध्यान रखें कि शुक्र यदि कुंडली के अष्टम भाव में बैठे हुए हैं, नीच राशि या शत्रु राशि के होकर बैठे हुए हैं, तो जातक को अपना, अपना जीवन इस प्रकार से बनाना चाहिए कि अनावश्यक उंगलियां उसकी तरफ ना उठें। ठीक है, आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं यहाँ पर। तो शुक्र यदि अष्टम में बैठते हैं तो जातक यदि सावधानी पूर्वक जीवन यापन करता है तो दुर्भाग्य से बचा रहेगा। ठीक है, यदि मान लीजिए सावधानी नहीं बरतता है तो अपने धन को व्यर्थ की चीज़ों में खोएगा, क्योंकि शुक्र जब अष्टम में बैठेंगे तो धन भाव से संबंध बनाएंगे तो आकस्मिक धन हानि की संभावना भी बनती है। यदि ये पीड़ित हो जाएं, नीच राशि के हो जाएं, जातक अपने जीवन का उचित ध्यान ना रखे। शुक्र यदि अष्टम भाव में यदि बैठेंगे तो शुक्र जनित समस्याओं से, शुक्र जनित बीमारियों से भी जातक परेशान रह सकता है। तो शुक्र यदि जितने अच्छे होकर यहाँ पर बैठेंगे, शुभ होकर बैठेंगे तो ज़्यादा अच्छा, नीच राशि शत्रु राशि होकर बैठे पीड़ित भी हो जाएं और कमज़ोर भी पड़ जाएं तो उतना ठीक नहीं कहा जा सकता। लेकिन फिर भी मान लीजिए कि शुक्र राहु से युत हो जाएं या फिर किसी भी रूप में पीड़ित हो रहे हों, तो आप ये देखें कि उनकी नीचता भंग हो रही है नहीं। यदि नीच हो रहे हैं तो, और यदि नीचता भंग नहीं हो रही है तो ऐसी परिस्थिति में फिर सावधानी बरती जानी चाहिए। हालांकि शुक्र जब अष्टम में बैठते हैं और स्वगृहीय मित्र क्षेत्रीय होकर यदि बैठते हैं तो जालक जातक के अंदर एक रहस्यात्मक शक्तियां भी होती हैं, अलौकिक शक्तियों का स्वामी भी वे होता है, यानी वह अपने अंतर्मन, अपनी आत्मा की शक्तियों का प्रयोग करते हुए, यानी विवेक को जागृत करते हुए अपने जीवन को उन्नत बना सकता है। ये भी एक अच्छी बात शुक्र के अष्टम भाव में बैठने के कारण होती है, यदि ये स्वक्षेत्रीय मित्र क्षेत्रीय उच्च राशि के होकर बैठे हुए हों और किसी अन्य शुभ ग्रह के प्रभाव में हों।
मित्रों, आइए अब विचार करते हैं कि शुक्र यदि कुंडली के बारहवें भाव में यदि बैठे तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं। मित्रों, शुक्र ग्रह यदि कुंडली के बारहवें भाव में आकर बैठते हैं तो किस प्रकार के फल मिल सकते हैं, आइए चर्चा करते हैं। देखिए, शुक्र ग्रह यदि कुंडली के बारहवें भाव में बैठते हैं, लेकिन यदि ये खुद की राशि यानी वृषभ राशि या तुला राशि के होकर या मिथुन राशि या फिर आ, मकर राशि या कुंभ राशि के होकर यदि बैठे हुए हैं, यानी मित्र क्षेत्रीय होकर या स्वक्षेत्रीय होकर बैठे हुए हैं, या फिर अपनी उच्च राशि जैसे कि मीन राशि के होकर यदि बैठे हुए हैं, तो ये सामान्यतः अच्छा कहा जाएगा, क्योंकि कुंडली के बारहवें भाव में शुक्र ग्रह अति विशिष्ट कारक ग्रह भी माने जाते हैं और सामान्यतः अच्छा रिजल्ट देंगे यदि ये पीड़ित ना हो रहे हों, मित्र क्षेत्रीय या स्वक्षेत्रीय होकर बैठे हुए हों। लेकिन यदि ये कन्या राशि के होकर यानी नीच राशि के होकर बैठ जाएं या किसी अन्य शत्रु राशि में बैठ जाएं या पीड़ित भी हो जाएं, तो ऐसी परिस्थिति में हम फिर इनसे अच्छे फलों की उम्मीद नहीं कर सकते। हम दोनों ही परिस्थितियों में इनके फलों को जानने का प्रयास करते हैं। आइए सबसे पहले हम चर्चा करते हैं इनके अच्छे फलों की। यदि शुक्र ग्रह कुंडली के बारहवें भाव में स्वक्षेत्रीय, मित्र क्षेत्रीय या उच्च राशि के होकर यदि बैठते हैं तो ऐसी परिस्थिति में जातक के जीवन काल में भौतिक सुख संपन्नता रहती है। ठीक है, यानी भूमि, भवन, वाहन के मामले में जातक के पास संपन्नता रहेगी और दूरस्थ स्थानों में यानी गृह क्षेत्र से दूर या फिर विदेश में या फिर दूरस्थ स्थानों में जातक अपनी संपत्तियों को अर्जित करने वाला, भौतिक सुख सुविधाएं प्राप्त करने वाला रहता है। हालांकि खर्च बने रहेंगे। देखिए, सीधी सी बात है कि जातक जब भौतिक सुख सुविधाओं को जुटाएगा तो उनके लिए खर्च करेगा, तो खर्च की अधिकता जीवन काल के दौरान बनी रहेगी। रहन सहन यहाँ पर शुक्र ग्रह बैठकर अच्छा कर देते हैं। जातक कई क्षेत्रों में निवेश भी करेगा और वहां से लाभ भी प्राप्त कर पाता है यदि धनेश और लाभेश कुंडली के अंदर मजबूत हो, शुक्र पर अशुभ ग्रहों का प्रभाव ना हो। इसके अलावा पारिवारिक मित्र की दृष्टि से देखा जाए, पड़ोसियों की दृष्टि से देखा जाए तो ये स्थिति ठीक कही जाएगी। इसके अलावा निवेश इत्यादि के माध्यम से भी जातक लाभ प्राप्त कर पाएगा, लेकिन धनेश और लाभेश की स्थिति पर विचार अवश्य कर लें। किराया इत्यादि के माध्यम से या फिर शुक्र से संबंधित कार्यों के कारण भी जातक सफलता प्राप्त कर पाता है। जातक के अंदर एक ज्ञान भी विकसित रहता है, अपने बुद्धि बल का प्रयोग वह कर पाएगा यदि शुक्र पीड़ित ना हो रहे हों और अन्य ग्रह जैसे कि लग्न लग्नेश और पंचमेश साथ साथ चंद्रमा और धनेश और लाभेश शुभ होना चाहिए। अब मान लीजिए कि शुक्र ग्रह यदि कुंडली के बारहवें भाव में तो बैठ गए, लेकिन नीच राशि के हो जाएं, शत्रु राशि के हो जाएं या पीड़ित हो जाएं और कुंडली का सप्तमेश ग्रह मजबूत कमजोर हो, कुंडली का सप्तमेश ग्रह कमजोर हो, सप्तम भाव पर शुभ ग्रहों का प्रभाव ना हो, तो ऐसी परिस्थिति में वैवाहिक दृष्टि से अगर देखा जाए तो ये स्थिति ठीक नहीं कही जाएगी। कहीं ना कहीं विवाह में दिक्कतों का सामना जीवन काल के दौरान उसे करना पड़ सकता है। भोग विलास की अधिकता रह सकती है, ठीक है, और आलस की मात्रा बनी रह सकती है। खर्च अधिक करेगा, कुछ ऐसे कार्य करेगा जिसके कारण समाज में निंदा का पात्र बन सकता है, ठीक है, धर्म इत्यादि से विलग हो सकता है, इसकी संभावना बनती है। इसके अलावा जीवन साथी के साथ साथ लड़ाई झगड़े या फिर कह सकते हैं कि किसी प्रकार के परेशानियों का सामना उससे करना पड़े, इस बात की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। वैवाहिक दृष्टि से देखा जाए तो शुक्र ट्वेल्थ हाउस में यदि नीच राशि शत्रु राशि होकर बैठते हैं तो ये कहीं ना कहीं दिक्कत और परेशानियों की सूचना है।
हालांकि ऐसा आवश्यक नहीं, क्योंकि देखना होगा आपको कि kundali analysis के दौरान कि शुभ ग्रहों का प्रभाव और सप्तमेश की स्थिति क्या है। ठीक है, यदि सप्तमेश मजबूत हो और शुभ ग्रहों का प्रभाव शुक्र पर हो जाए तो ऐसी परिस्थिति में इस प्रकार की स्थितियां सामान्यतः देखने को नहीं मिलती या कम मात्रा में देखने को फिर मिलती हैं। शुक्र यदि कुंडली के बारहवें भाव में नीच राशि या शत्रु राशि के होकर बैठ जाएं, पीड़ित हो जाएं, तो ये शुक्र की बात करें तो कुंडली का बारहवां भाव अस्पताल का विचार भी हम यहाँ से करते हैं, तो रोग इत्यादि के द्वारा भी जातक पीड़ित रह सकता है, शत्रुओं के द्वारा भी पीड़ित रह सकता है, कानूनी मामलों में भी यदि है तो प्रॉब्लम आ सकती है। ठीक है, कहीं ना कहीं ये सूचना देता है। ठीक है, कोई एक ग्रह देखिए एक इंडिकेशन देता है, संकेत देता है, लेकिन हमें अन्य ग्रहों का प्रभाव भी वहां देखना चाहिए। आँख का विचार हम कुंडली के ट्वेल्थ हाउस से भी करते हैं, तो कहीं ना कहीं दिक्कत परेशानियों की सूचना हो सकता है। ठीक है, तो पृथकता को भी शुक्र ग्रह कई बार दर्शाते हैं। यदि यहाँ पर नीच राशि शत्रु राशि होकर बैठ जाएं, पीड़ित हो जाएं, सप्तमेश ग्रह कमजोर हो, कुंडली के शुभ ग्रह जैसे कि गुरु इत्यादि कमजोर पड़ जाएं, तो इन बातों को ध्यान में रखने के बाद ही ये तय करें कि इनके वास्तविक फल क्या होंगे। किसी एक ग्रह के आधार पर तय कर पाना काफ़ी मुश्किल होता है, क्योंकि आप जैसे शुक्र ट्वेल्थ में बैठे हुए हैं तो आपको ये भी देखना होगा कि बारहवें भाव का स्वामी कहाँ बैठा हुआ है। ठीक है, बारहवां भाव का स्वामी यदि अपने ही घर में बैठा हुआ हो तो वह अपने घर को खराब नहीं करने देगा। अब मान लीजिए कि शुक्र यदि नीच राशि चतुराशि होकर ट्वेल्थ हाउस में तो बैठ गए, लेकिन सप्तम भाव का स्वामी मजबूत हो कुंडली में और सप्तम भाव में ही बैठा हुआ हो, तो इस बात पर भी हमें विचार करना होगा। सप्तम भाव शुभ ग्रहों के प्रभाव में आ जाए तो ऐसी स्थिति में फिर ये कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं परेशानियां तो रहेंगी लेकिन थोड़ा बहुत कम रहेंगी, क्योंकि अपने घर सप्तम भाव का स्वामी सप्तम भाव में बैठा हुआ है तो उसको वो इतना कमजोर नहीं होने देगा। लेकिन हाँ, शुक्र क्योंकि सप्तम भाव के कारक ग्रह हैं, इसलिए उनका मजबूत होना भी कुंडली में आवश्यक है। मित्रों, कार्यक्रम ज्ञानवर्धक लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।